एक दिन का शायद मुझे लगता है कि वन वन फिफ्टी वन कुछ ऐसा चार्ज है।
डेढ़ लाख के आसपास वो आपने दिए।
हाँ, लाख डेढ़ लाख का। इनके कई ब्राह्मण लोग थे, इन्होंने हमें स्पष्ट बताया कि भाई कोई काला टोटका, राजू ये काला धागा बांधा वो सब निकाल दो। यहाँ वैदिक परंपरा के अनुसार विष्णु सहस्त्र नाम जो शास्त्र में लिखा है, रुद्राभिषेक जो शिव को मानते हैं, वो सभी प्रक्रिया आपको की जाएगी। पिछले वीडियोस देखे हैं कि कई लोगों के एक एक फुट हाइट बड़े हैं, देखते हैं अभी आज सकल रहा है, ऐसा नहीं कि आज बीज बोया अब कल क्यों नहीं इसको फल आया यार, ऐसा ये सब झूठ है।
इस वक्त हम मौजूद हैं बाबा करौली शंकर के दरबार के बाहर और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं एक परिवार जो कि अभी दरबार के अंदर से निकल कर आया है। बाबा ने बातचीत करी और पूछा और इनका दावा है कि जो इनको बीमारी थी साइंटिफिक से, जिससे चीज़ों से इलाज नहीं हो पाया, पेट में दिक्कत थी, पैंक्रियास में दिक्कत थी, वो एक दिन में ठीक हो गई। बात करेंगे आपसे, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सचिन है। मैंने मुंबई के बड़े हॉस्पिटलों में लगभग कई लाखों रुपयों का खर्चा करके ये पैनक्रियाज पे जब डैमेज हुआ, नेक्रोसिस हुआ, तब वो काम किया।
आप मुंबई के ही रहने वाले हैं?
जी जी जी।
तो आप लोगों ने वहाँ पे काफ़ी इलाज के लिए सब ट्राई किया लेकिन आराम नहीं मिला आपका कहने का।
हम्म, आराम तो मतलब इंसुलिन लेना पड़ रहा था और अ, मैंने कई वीडियोस देखे आश्रम के जिसमें अ, कई लोगों को पैनक्रियाज के इश्यूज से राहत मिलते हुए मैंने देखी। तो फिर हम सोचे कि हम आए और हमने जो किया, जैसे कई बातें बताई बच्चे के बारे में, ब्रेन डिसऑर्डर और ये ये बिल्कुल सही थी। वो स्टडी में हम बार बार, आपके घर में भी बच्चा है, आप बार बार बोलते बेटा स्टडी कर, अभी परसों एग्ज़ाम है, ये दो मिनट जैसे पंद्रह मिनट करता और हमको दिखाता कि जैसे एक घंटा स्टडी किया है, या एक घंटा करता पर पंद्रह मिनट में ही, पंद्रह मिनट का ही काम करता।
लेकिन आपको लगता नहीं कि ये हर बच्चे का ये हाल है, पढ़ाई में मन नहीं लगता, फिर ऐसी क्या अलग बात?
बताऊं तो ये क्या है, ये सनातन संस्कृति की कुछ वैदिक परंपराओं का सामर्थ्य है। देखो आपके भाई है पांच भाई, पांचों भाई ग्रेजुएट है, पर एक एमबीबीएस निकल आता है, तो आप बोलोगे वो ऑपरेशन करता है तो ये कैसा संभव है? हम हम आपको पूछे तो ये गलत है। एक जैसे वो गुरुदेव है जिन्होंने साधना तपस्या से वो सामर्थ्य अगर हासिल किया हो।
आपको लगता है कि तपस्या से जो है आपकी चीज़ें ठीक हुई हैं। आप यहाँ पे आए और उसके बाद से कितना समय लगा और कैसे आपकी चीज़ें ठीक हुई?
नहीं नहीं, आज आज हमारी प्रक्रिया पूरी हुई है। क्या हुआ है बदलाव जो उन्होंने बताया है, we are under observation and whatever, थोड़ा पीरियड में हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि क्या हो रहा है, कैसे बदलाव हो रहा
कितना दिन लगे इस पूरी प्रक्रिया में? एक दिन के अंदर हो?
है। एक दिन के अंदर क्या है, हमने बड़ी प्रोसेस ली वन डे, वन डे में हमको पहले जैसे हम अननोन थे, जैसे इंटर हुआ तो इन, इनके कई ब्राह्मण लोग थे, इन्होंने हमें स्पष्ट बताया कि भाई कोई काला टोटका, राजू ये काला धागा बांधा वो सब निकाल दो। यहाँ वैदिक परंपरा के अनुसार विष्णु सहस्त्र नाम जो शास्त्र में लिखा है, रुद्राभिषेक जो शिव को मानते हैं, वो सभी प्रक्रिया आपको की जाएगी। और प्रैक्टिकल में मेरे भाई का धागा रह गया था तो उन्होंने कैंची लेके वो कटवाया।
तो आप लोगों ने हवन करा बेसिकली। एक दिन का कितना चार्ज है अगर एक दिन में कोई कराना चाहे?
एक दिन का शायद मुझे लगता है कि वन वन फिफ्टी वन कुछ ऐसा चार्ज है।
डेढ़ लाख के आसपास चार्ज है, वो आपने दिए।
हाँ, लाख डेढ़ लाख का
तो आपको अब लग रहा है कि अब आप ठीक हो गए, आपको फ़र्क लग रहा है?
है, फर्क लग रहा है।
फ़र्क है। तो लेकिन आपको कहीं ना कहीं नहीं लगता कि साइंस साइंस आज के टाइम पे इतना बढ़ गई है आगे, साइंटिफिक चीज़ें मुंबई के बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स
नहीं नहीं, मैं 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 इसमें एक बोल नहीं नहीं मैं नहीं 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 मैं मैं इसमें एक जोड़ूं कि साइंस आपका जो बड़ा हुआ है वो केवल जैसे मेरे अंदर कैंसर के बीज पड़े हैं, जैसे दस साल बाद डेवलप हो तब पकड़ में आएगा आपके साइंस के, वो मशीनों में है।
वो बट ये ये जो अपना हिंदू का जो पूजा पाठ है उसमें कुछ उन्होंने गलत नहीं किया है।
आप आपका मगज किससे चलता है? उन मशीनों से, उन दायरों में जितना आए वहाँ से। वो बीस साल बाद मैं पेशेंट होके आपके सामने आऊँ तो आप मेरे को केवल केमो दे के मारोगे।
तो आपको कहीं ना कहीं लगता है कि आपको आराम मिला। आपने भी वो एक दिन की प्रक्रिया थी जो हवन था वो आपने कराया, आपको क्या प्रॉब्लम थी?
मेरे को प- अपना अभी मैं अपने अम्बिलिकल हर्निया का इशू था, तो पेट मेरा बहुत सूजन जैसा लग रहा था, फूला फूला सा जैसा लग रहा।
डॉक्टर्स ने कहा, क्या कहा देख?
डॉक्टर ने मुझे ऑपरेशन कराने के लिए बोला था। ऑपरेशन कराने के लिए कोई और चारा नहीं, उसमें दवाई नहीं है, तेरा पेट पेन हो जाएगा तो तेरे को दवाई लेना नहीं, सीधा ऑपरेशन ही था।
तो आज आप यहाँ पे
आज मेरे को बहुत मैं हल्का महसूस हो रहा है। ऊपर से मैं ट्रेन में से गिरी थी लेफ्ट लेफ्ट में अपने घुटनों पे, तो मेरा बहुत पेन कर रहा था, यानी कि सीढ़ी चढ़ने के टाइम पे भी मेरे को ना दिक्कत हो रही थी। मेरे को कल से थोड़ा अच्छा महसूस हो रहा है।
तो ये बाबा ने हवन किया और उसको आपको लगता है कि कोई एनर्जी क्रिएट हुई और उसने आपका जो ये समस्या है उसको आपने
डॉक्टर ने तो एमआरआई में तो उनको सीधा बोल दिया था कि हम लोग बता नहीं सकते कि आपका पैनक्रियास कितना डैमेज हो गया, बट हो गया तो है, बट परसेंटेज नहीं बता सकते।
उनका कहना था पूरा ही हो गया, पर आपको बताए तो आप शॉक हो जाओगे
हाँ।
कहीं ना कहीं पहले आपको जब नहीं लगा कि विश्वास करना मुश्किल नहीं लगा कि कोई एक दिन के अंदर हवन के माध्यम से बिना साइंस की मदद लेके कैसे ठीक कर सकता है इंसान को,
थोड़ा। तो ये क्या है, आप ये साइंस है कि पुरावों के दावे, मतलब अ, क्या बोलते हैं उसको, अ, आपके ऑब्जर्वेशंस के दायरे में चलता है, उनकी वो ठीक है।
तो आपको लगता है शक्ति है?
अ, कुछ क्यों शक्ति नहीं भाई? अगर शक्ति नहीं तो ये शिव भगवान जो हिंदू के सामर्थ्य वाले हैं उनको हटा दीजिए अगर शक्ति नहीं है। अगर ये शक्ति नहीं है तो माँ काली जिसकी पूरा भारत पूजा करता है कल से बंद होनी चाहिए।
ये आपका बेटा भी साथ में है, क्या नाम है आपका?
रोहन पवार।
आप यहाँ पे आए, मैंने देखा कि आप बाबा से बातचीत कर रहे थे, आपका मन नहीं लगता था पढ़ाई में, अब आपने फ़ोन भी दिखाया कि अब मुझे मन नहीं कर रहा फ़ोन इस्तेमाल करने का, आपको कैसा महसूस हुआ बाद में और उसके पहले?
पहले डिप्रेशन में जैसा बोरिंग लगा और जब एकदम से एडिक्शन था पहले, अभी ऐसा कुछ नहीं है।
कुछ नहीं लग रहा। आपने बाबा ने हाइट बढ़ाने के लिए भी आपको बोला, आपने चल के देखा, आपने बोला कि मुझे बड़ा महसूस कर रहा है। अच्छा, वो आपका छोटा बच्चा है, तो आपको लगता है कि वो, अ, कहीं ना कहीं इससे फ़र्क पड़ता है, हाइट की बात करी जाए उससे?
हमने पिछले वीडियोस देखे हैं कि कई लोगों के एक एक फुट हाइट बड़े हैं। देखते हैं अभी आज सकल रहा है, ऐसा नहीं कि आज बीज बोया अब कल क्यों नहीं इसको फल आया यार, ऐसा ये सब झूठ है। पांच बंदरों ने महफिल बनाई तो बोले कोई सब, अ, लोग कहते हैं कि आम बो तो आम आते हैं, बीज बो तो, तो उन्होंने बोले आप जाओ जरा, बुजुर्ग को बोला जरा दो तीन यहाँ आम बो बीज बो, और वो पच्चीस मिनट ऐसा ऐसा खुजला के देखने लगे। बोले अभी तक, अभी तक बीज नहीं आया, इसका मतलब इंसान ने जो कायदा बनाया है कि आम से बीज आता है वो झूठ है।
ठीक है। अच्छा, आजकल एक बाबा पे सवाल भी उठ रहे हैं, एक केस में आपने सुना होगा कि कैसे मारपीट के इल्ज़ाम लगे। मैं आपको फ़ोटो दिखाना चाहूँगा कि ये पिक्चर है जिसमें मारपीट करके उनका सर फूटने के इल्ज़ाम लग रहे हैं। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में? मैं जानना चाहता हूँ एक एज अ जनता।
ये सुनो ना, सुनो ना, ये मारपीट का आपको दिखा रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, मेरा एक इसमें सादा नहीं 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 नहीं, इसका सीधा सीधा मुझे एक सवाल पूछना है। जैसे वो वहाँ बैठे हैं, मेरे भाई थोड़ा कम है, वो थोड़ा शराब पीता था पहले, तो समझो वो उसी पोजीशन में वहाँ आया है, मैं सौ टका बोलता हूँ कि वो किसी को मारेगा। आपसे ही मेरी लड़ाई झगड़े इसी मामले में हो गई, इसमें उनका दोष है। मैं ज़्यादा एग्रेसिव हूँ तो खींच दिया आपके पाँच छः, तो बाबा को अरेस्ट।
तो मतलब बाबा के जो से-, सेवादार रहते हैं, आपको लगता है कि उन्होंने
नहीं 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 नहीं, सुनो ना, जिसको लगा है, जिसको लग गया, जो कोई बंदा है, आप बोल रहे हो इन्होंने कुछ मारा पीटा होगा, वो ऑन the spot आप लोगों ने शूट किया है क्या वो, वो लोकेशन पे?
दूसरी बात नहीं नहीं, वो भी नहीं, जैसे आपको मारपीट अभी हुई, जैसे मैं आपको अभी मारता हूँ ऐसा पकड़ो, जैसे समझो हेमा मालिनी ने अपनी बीवी ऐसा समझो, तो आप यहाँ सामने पुलिस स्टेशन है, पहला वहाँ जाओगे भाई बंदे ने गलत किया, आप बाहर जाके फिर वो करो, वो आपका भले दायना है।
तो कहीं ना कहीं आप उसको गलत मान रहे हैं कि जो भी ये शिकायत हुई, और आप कह रहे हैं कि आपको इलाज मिला।
लाइव, लाइव होगा तो वो बात सही है, लाइव नहीं है तो आप उस पर झूठे आरोप लगा दोगे।
नहीं नहीं नहीं, यहाँ, यहाँ बाबा कहते हैं इनको मारो जरा, और कोई दो चार आके कान के नीचे देता है तो उन्होंने प्रेरित किया और मारा। पर अगर सिचुएशन बाहर होती है तो बाबा जिम्मेदार।
चलिए ठीक है, एक वैसे वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें सब उसको धक्का मार के लेके जा रहे हैं बाहर।
नहीं माना ना मैं, वो, वो हो सकता है धक्का मार के बाहर ले जाना एक आम बात है, पर आप ज-, जैसे मारा, मारने वाले, ये समझो मैंने धक्का मार के गेट के बाहर नगा, बाहर कोई अप-, अप्रवृत्ति है वो मारे तो बाबा ने मारा।
ठीक है, तो ये, अ, मानना है यहाँ पे कुछ लोगों का जिन्होंने यहाँ पे आया और इला, अपना इलाज कराया। उनका मानना ये है कि कुछ शक्ति तो है जिससे उनको फ़र्क महसूस हुआ, और मार की पिटाई वाले मामले में कहना है कि अगर मार पिटाई बाहर होती है या कोई पागल आता है और वो अपने आप लड़ाई लेता है तो उसमें बाबा का क्या कसूर। वीडियो जर्नलिस्ट अमित के साथ सिमर चावला, Kanpur.